अभी कल की एक रिक्वेस्ट आई थी कि अपने mouse COSMICBYTE EQUINOX gamma पे एक रिव्यू बनाइए, क्योंकि मैंने रिव्यू नहीं बनाया था, सिंपल सी वीडियो अपलोड की थी। तो इसीलिए मैं आज रिव्यू देने वाला हूँ कि मेरे हिसाब से मुझे यूज़ करने में कैसा रहा। तो भाई ये तो पहले आप ओवरव्यू देख लीजिए माउस का, ऐसा ऐसा दिखने में है। तो ये चार कस्टमाइजेबल बटन्स हैं, उसके ऊपर दो हैं। तो अभी देखिए ये लेफ़्ट क्लिक और राइट क्लिक है, ठीक है। तो इसमें भाई मुझे कोई परेशानी नहीं आई है। और बाकी अभी आप देख सकते हैं ये नीचे की ऊपर की दो कस्टमाइजेबल और नीचे की चार कस्टमाइजेबल हैं। और वो जो गोल गोल दिख रहा है ना थंब के ऊपर, वो कुछ नहीं है। और ये रेड वाला बटन है, ये बर्स्ट का काम करता है। जैसे आप ई स्पोर्ट या एफ पी एस गेम खेलते हैं तो उसमें बर्स्ट का काम करते हैं। और ये प्लस माइनस आपका डी पी आई है, इसे आप डी पी आई लो और हाई कर दो। मैं फ्लैश बंद करके दिखाता हूँ। हाँ, तो अभी अभी पता चलेगा। अभी प्लस करोगे ना तो ये वाइट लाइट ऊपर जाएगी, तो मतलब डी पी आई बढ़ेगा, वाइट लाइट नीचे आएगी, माइनस करने डी पी आई कम होगी, ठीक है। तो अभी ये बटन्स आप साइड के देख सकते हैं। और ये रेड वाला बटन यही है, जैसे आप सिंगल शॉट पे अगर खेल रहे हो, आपको ट्रिपल एक साथ लेने और बस्ट आपकी गन नहीं करे, जैसे एम फोर वन सिक्स को आप सिंगल शॉट में चला रहे हो तो उससे एक बार टैप करोगे तो तीन बुलेट चलाएगा। और ये स्क्रॉल व्हील आप देख सकते हैं, स्क्रॉल व्हील पर नीचे है। तो यही माउस है। बाकी इसका सॉफ्टवेयर आप डाउनलोड कर सकते हो COSMICBYTE के ऑफिशियल वेबसाइट से। अगर वो भी कैसे किया जाता है, कहाँ से करना है, तो वो भी मैं वीडियो बना दूँ, कमेंट कर देना अगर आपको ज़रूरत लगे। बाकी आप नीचे से देख सकते हो इसका सेंसर सेंसर डिटेल सारी आपको मिल जाएंगी वेबसाइट या डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूँगा। और ये जो गोल गोल आप को दिख रहा है ना एरो बने, इसके अंदर वेट है, आप और हल्का कर सकते हैं माउस। तो आप ये देखिए तीनों सेल जैसा है, तीनों आप निकालेंगे तो और हल्का हो जाएगा। वैसे काफ़ी लाइट वेट है, प्रॉब्लम नहीं होती बिल्कुल चलाने में। इस साइड से आप देख लीजिए, राइट साइड से और लेफ़्ट साइड से भी मैं दिखा देता हूँ। तो ग्रिप के मामले में भी कोई परेशानी नहीं, मुझे तो सही लगा और मेरे साथ कोई प्रॉब्लम नहीं इस माउस को लेके, कोई बग वगैरह कोई इशू नहीं है। डी पी आई भी मस्त काम करता है, आप तुरंत इसको चेंज करोगे डी पी आई, तुरंत डी पी आई चेंज हो जाता है भाई, बिल्कुल मक्खन। और ये मेरा कीबोर्ड है COSMICBYTE का, ये जी के ज़ीरो सेवन, जो कि जल्दी अवेलेबल नहीं हो पाता है, काफ़ी शॉर्टेज रहती है क्योंकि आते ही बिक जाता है। अगर इसका भी रिव्यू चाहिए तो आप बता दीजिएगा, मैं रिव्यू वीडियो बना दूंगा। तो बस इतना ही था। तो अगर चैनल पे आप नए हैं तो एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा वीडियो अच्छा लगे तो, और शेयर कर देना आपकी मर्ज़ी। ओके, तो जय हिंद, टाटा, बाय बाय।
और भाई एक काम की बात तो बताना मैं भूल ही गया कि अगर आपको ये माउस परचेज़ करना है फ्रॉम amazon तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहाँ से परचेज़ करते आपको उतना ही का पड़ेगा, बस फॉर सपोर्ट the channel आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हो। ओके, तो देख लेना मेरे लिंक से, ठीक। Thank you.